हेलो एवरीवन, आज की इस video main मैं आपको बताऊंगा कि H D F C net banking का यूज़र आईडी आप online कैसे चेंज कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि मैं जब भी कोई न्यू video अपलोड करूं आपको मिले हमारे video के नोटिफिकेशन सबसे पहले। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आपको सबसे पहले अपने internet banking को लॉगिन कर लेना है। तो चलिए यहाँ पे मैं अपने internet banking को लॉगिन कर लेता हूँ। यहाँ पर मैंने अपने internet banking को लॉगिन कर लिया है। लॉगिन करने के बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पे देखिए जो है personalize user id, ठीक है, यहाँ पे देखिए personalize user id, तो आपको इस पे जो है क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके पास इस तरह का एक पेज ओपन होके आएगा। तो यहाँ पे देखिए यूज़र आईडी, जो आप यूज़र आईडी रखना चाहते हैं वो फिल करेंगे यहाँ पे, और वही यूज़र आईडी आप यहाँ फिल करेंगे, यानी दोनों जगह आपको सेम यूज़र आईडी फिल कर लेना है जो आप रखना चाहते हैं। तो यहाँ पे उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको क्या-क्या चीज़ ध्यान रखना है, तो सारा कुछ मैं डिस्कस कर देता हूँ कि यहाँ देखिए यूज़र आईडी जो आप रख सकते हैं, जो पाँच से पंद्रह कैरेक्टर का आप रख सकते हैं, उसमें पाँच से पंद्रह में आप जो रख सकते हैं कैपिटल लेटर में ए से लेके जेड तक, और स्मॉल लेटर में ए से लेके जेड तक, और आप जो नंबर में वन से लेके जीरो तक, और उसके बाद स्पेशल कैरेक्टर में आप रख सकते हैं, जैसे कि at the rate, underscore, dot, ये वगैरह आप जो है रख सकते हैं। तो आप कोशिश करेंगे कि आप जो है एक स्ट्रॉन्ग यूज़र आईडी बनाएं। तो स्ट्रॉन्ग यूज़र आईडी बनाने के लिए आपको यहाँ पे अगर चारों चीज़ आप इंक्लूड करके बनाते हैं तो बहुत ही आपका जो है यूज़र आईडी जो है स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। तो आप जो है चारों चीज़ अगर इंक्लूड करके बनाते हैं तो बहुत ही ज़्यादा आपका जो है यूज़र आईडी स्ट्रॉन्ग होगा। तो यहाँ पे आप जो है रख सकते हैं। तो यहाँ पे चलिए जो भी यूज़र आईडी आप रखना चाहते हैं, लेकिन और मैं आपको यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ कि यूज़र आईडी जो है आप एक बार ही चेंज कर सकते हैं, उसके बाद आप चेंज नहीं कर सकते हैं। यहाँ पे क्लियर जो है मेंशन कर दिया है, जो भी आपको बैंक के तरफ से यूज़र आईडी मिलता है उसके बाद आप एक बार ही चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने बता दिया है कि आपको जो है क्या-क्या चीज़ यहाँ पे जो है ध्यान रखना है। चलिए यहाँ पे जो भी मैं अपना यूज़र आईडी रखना चाहता हूँ तो यहाँ पे दोनों जगह मैं फिल कर लेता हूँ। यहाँ पे मैंने अपना यूज़र आईडी फिल कर लिया, जो भी हम यूज़र आईडी रखना चाहते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे कंटिन्यू के बटन पे क्लिक कर देना है। तो चलिए यहाँ पे मैं कंटिन्यू के बटन पे क्लिक कर देता हूँ।
जैसे आप कंटिन्यू के बटन पे क्लिक करेंगे, ठीक है, आपके पास जो है फिर से यहाँ पे जो भी आप यूज़र आईडी मतलब वहाँ पे फिल किए थे वो यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है, यहाँ पे यूज़र आईडी आ जाएगा। तो उसके बाद आपको लग रहा है कि वो आपने सही नहीं रखा है, आप कुछ और रखना चाहते हो, तो यहाँ के यहाँ जो है बैक के बटन पे आपको क्लिक करके जो है बैक करके आप उसमें चेंज कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं। तो अगर आप जो भी रखे हैं आपको लग रहा है कि वो आप सही रखे हैं, ठीक है, क्योंकि आप बार बार ये चेंज नहीं कर सकते, एक ही बार चेंज कर सकते हैं। और जो भी आप यूज़र आईडी रखेंगे सोच समझ के आप रखेंगे। उसके बाद आपको यहाँ क्या करना है कि यहाँ पे कंफर्म के बटन पे आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए यहाँ पे मैं कंफर्म के बटन पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे आप कंफर्म के बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए हमारे पास जो है यहाँ पे एक पेज ओपन होके आएगा कि और आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक एसएमएस भी आएगा। तो देखिए your user ID is not set successfully, यानी हमारा जो है सक्सेसफुली हो चुका है, यानी चेंज हो चुका है, सेट हो चुका है। You can use user ID to log in net banking, यानी आप जो है अपने लॉगिन internet banking को लॉगिन में आप लॉगिन करने में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching.